Hello dear students, welcome to the class. In today's class we are going to read Bihar Board book Blossom of class 5th, lesson 10, The Ant and the Grasshopper. प्यारे बच्चों, आज हम लोग Blossom बुक से पाठ 10 the ant and the grasshopper पढ़ने जा रहे हैं। सभी बच्चे अपनी बुक निकाल लेंगे और लेसन को खोल लेंगे। जब मैं इस लेसन को पढ़ाऊं और समझाऊं तब आप लोग एक एक वर्ड पर ध्यान देते चलेंगे, एक एक शब्द पर आप ध्यान देंगे। जो शब्द आपको कठिन लगता है उसको आप अपनी कॉपी में लिखकर और उसका हिंदी में अर्थ लिख लेंगे। आइए इस लेसन को हम लोग पढ़ते हैं। एक छोटी सी कहानी है, चींटी और टिड्डे की कहानी। The ant and the grasshopper, चींटी और टिड्डा। Sometimes we ignore our duties. Sometimes कभी कभी, वी हम लोग, इग्नोर अनदेखा करते हैं, नज़रअंदाज करते हैं, our duties अपने कर्तव्यों को, अपने कामों को हम लोग कभी कभी नज़रअंदाज करते हैं, अनदेखा करते हैं। Have you ever done that? क्या कभी, एवर का मतलब है कभी, आपने ऐसा किया है? Why did you do it? आपने ऐसा क्यों किया? वाई क्यों किया? What happened when you did so? क्या हुआ? What happened क्या हुआ जब आपने इसको ऐसा किया? आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं लेसन की ओर। In the cold region near the northernmost part of the world, it was summer time. In the cold region, ठंडे क्षेत्र में, नियर द नॉर्दर्न, उत्तरी हिस्से के नज़दीक, उत्तरी हिस्से के पास। रीजन का मतलब होता है यहाँ हिंदी में क्षेत्र, कोल्ड क्षेत्र यानी कि ठंडा क्षेत्र। नियर द नॉर्दर्न, उत्तर के नज़दीक, जो धरती हमारी होती है ना, तो ये ऊपरी साइड में और दक्षिणी के एकदम नीचे किनारे बहुत ठंड होती है। तो बता रहे हैं नियर द नॉर्दर्न यानी कि ऊपरी हिस्से तरफ, उत्तरी हिस्से की तरफ। Most part of the world, संसार के ज़्यादातर हिस्से, मोस्ट पार्ट ज़्यादातर हिस्से, ज़्यादातर भाग, ऑफ द वर्ल्ड संसार के ज़्यादातर हिस्से। इट वॉज समर टाइम, गर्मी का समय चल रहा था। तो ये पूरे सेंटेंस का अर्थ हो जाएगा दुनिया के सबसे उत्तरी भाग के ज़्यादातर ठंडे क्षेत्र में इट वॉज समर टाइम, गर्मी का समय चल रहा था। Everyone there looked forward to summer after the horrible cold winter.
एवरीवन प्रत्येक लोग, देयर वहाँ पे, लुक्ड फॉरवर्ड आगे देख रहे थे, लुक्ड फॉरवर्ड आगे देख रहे थे, टू समर गर्मी को, after the horrible cold winter. Horrible cold का मतलब होता है भयंकर या बहुत कड़ाके की कहेंगे, बहुत कड़ाके की ठंड और सर्दी से। तो एवरीवन प्रत्येक लोग बहुत ही कड़ाके की भयंकर ठंडी के बाद समर की ओर यानी कि समर के लिए, गर्मी के लिए देख रहे थे। The sun shone brightly and all the creatures were happy. The sun shone brightly, सूरज चमक उठा। The sun shone brightly, सूरज चमक उठा, ब्राइटली चमक उठा। And all the creatures, creatures का मतलब होता है सभी जीव, सभी जीव, सभी प्राणी, क्रिएचर्स प्राणी, वर हैप्पी खुश थे, वर थे, हैप्पी खुश। The grasshopper was relaxing and playing music happily. The grasshopper टिड्डा was relaxing, relaxing का मतलब होता है आराम फरमा रहा था, एंड प्लेइंग म्यूजिक हैप्पीली और म्यूजिक गाना बजा रहा था। He was content to play music and sit in the sun. He was content, content का मतलब होता है संतुष्ट था, टू प्ले म्यूजिक गाना बजाकर, and sit in the sun और धूप में बैठकर वो बहुत ही संतुष्ट था। The ant kept scurrying up and down carrying grains of wheat. The ant kept, ant kept यानी एंट ने जारी रखा, स्करिंग अप एंड डाउन अपने छोटे कदमों से तेज तेज चलना। स्करिंग का मतलब होता है अपने छोटे कदमों से तेज तेज चलना, अप एंड डाउन ऊपर और नीचे। तो एंट ने अपने छोटे कदमों से तेज तेज चलना, ऊपर नीचे करना जारी रखा। Carrying grains of wheat, carrying मतलब ढोना, ग्रेन्स अनाज, ऑफ वीट गेहूँ के अनाज को ढोने के लिए उसने ऊपर नीचे तेज तेज कदमों से चलना जारी रखा। She looked tired and hot. She looked tired and hot. वह थकी और गर्म लग रही थी। लुक्ड लग रही थी या दिख रही थी। She must have worked for a long time. उसने काफ़ी समय से, लॉन्ग टाइम काफ़ी समय से काम किया था। Why are you bustling about in this weather?
The grasshopper asked to ant. Busting का मतलब होता है व्यस्तता से काम करना। Why are you bustling about in this weather? तुम इस मौसम में किस लिए व्यस्तता से काम कर रही हो? अबाउट किस लिए व्यस्तता से काम कर रही हो? The grasshopper asked the ant. Grasshopper ने एंट से पूछा। आस्क्ड का मतलब होता है पूछा। I am preparing for winter when there will be less food. मैं प्रिपेयर कर रही हूँ, तैयार कर रही हूँ फॉर विंटर, ठंड के लिए। फॉर विंटर, फॉर का मतलब होता है के लिए, विंटर ठंड के लिए। When there will be less food, जब, व्हेन जब बहुत कम भोजन होगा। मैं ठंडक के लिए तैयार कर रही हूँ, सर्दियों के लिए तैयार कर रही हूँ जब बहुत ही कम भोजन होगा। And I think you should do so too. And I think, और मैं सोचती हूँ, you should तुम्हें भी, do so to तुम्हें भी ये करना चाहिए। The ant replied, ant ने जवाब दिया। रिप्लाइड का मतलब होता है जवाब देना। The grasshopper ignored the advice of the ant. The grasshopper, टिड्डे ने ignored, अनदेखा कर दिया, नजरअंदाज कर दिया। The advice, advice को, सलाह को, एडवाइस मतलब सलाह को, ऑफ the ant, चींटी के सलाह को उसने, टिड्डे ने अनदेखा कर दिया। After the severe winter the sun was perfect. After the severe winter, बहुत कड़ा के, सीवियर का मतलब होता है बहुत ज़्यादा, बहुत अधिक, या हम कह सकते हैं कड़ाके की ठंड के बाद। आफ्टर the severe winter, कड़ाके की ठंड की बाद, the sun was perfect, सन एकदम बिल्कुल सही था, सूरज एकदम सही निकला था। The grasshopper was enjoying the sunshine for too much to start collecting food for the winter. The grasshopper was enjoying, मजे कर रहा था, एंजॉइंग मतलब मजा ले रहा था, the sunshine, धूप का वो मजा ले रहा था। Far too much to start collecting food for the winter, और सर्दियों के लिए भोजन कलेक्ट करना, भोजन इकट्ठा करना अभी दूर था, बहुत दूर था। फार टू मच, बहुत दूर था।
आइए यहाँ से देखते हैं। So he lay on the warm grass and began to play his music again. So he और इसलिए lay on the warm grass, वो घास पर लेट गया, ले ऑन लेट गया, कहाँ पर? ऑन the warm grass, गरम गरम घास पे वो लेट गया, वार्म ग्रास गरम घास। And began to play his music again, और वो अपना म्यूजिक प्ले करने लगा, चलाने लगा, बजाने लगा। Soon the winter came, soon जल्दी ही, विंटर केम सर्दी आ गई, ठंड आ गई, जल्दी ही सर्दी का समय आ गया, ठंड का मौसम आ गया। The grass was cold and frosty and the wind howled across the field. The grass was cold and frosty. Grass क्या थे? ठंडे थे और फ्रोस्टी बर्फ से ढके हुए थे। एंड the wind हाउल्ड जोर जोर से आवाज करके बहना और हवा तेज आवाज करके बह रही थी। अक्रॉस the field, field के मैदान के आर पार। घास ठंडी हो गई थी और बर्फ से ढक गई थी। And the wind howled across the field, और मैदान के आर पार बहुत ही तेज तेज आवाज, आवाज करते हुए हवा चल रही थी। The ant was sleeping happily in her home because her larder was full of corn and wheat. The ant was sleeping happily, sleeping happily, खुशी से सो रही थी। Ant, चींटी खुशी से सो रही थी। In her home, उसके घर में। Because, क्योंकि, because हर लार्डर, उसका गोदाम, उसका भंडार, was full of corn and wheat, उसका गोडाउन, उसका भंडार भर गया था मकई और गेहूं से। She knew that she had enough food to last the entire winter. She knew that वह जानती थी कि she had enough food, उसके पास पर्याप्त, इनफ मतलब पर्याप्त, फूड भोजन था, to last the entire winter, पूरी सर्दी चलने के लिए। To last the entire winter, पूरी सर्दी चलने के लिए। वो जानती थी कि उसके पास पूरी सर्दी चलने के लिए पर्याप्त फूड है, भोजन है।
The grasshopper was starting to get hungry. Grasshopper टिड्डा was starting, शुरू हो गया था, टू गेट हंग्री, भूख लगने। तो टिड्डे को अब भूख लगने शुरू हो गया था। He looked outside to see if there was grass to eat. He looked outside, उसने बाहर देखा, to see if there was grass to eat, ये देखने के लिए कि खाने के लिए कुछ घास है या नहीं। But it was too cold, लेकिन बहुत ठंड थी। टू कोल्ड, बहुत ठंड थी। For the grass outside to go, बाहर में बहुत ठंड थी घास उगने के लिए। And so there was no food for the grasshopper, और इसलिए ग्रासहोपर के लिए कोई फूड, कोई खाना नहीं था। For a while the grasshopper wondered what to do. कुछ समय के लिए, फॉर ए वाइल थोड़ी देर के लिए, फॉर ए वाइल थोड़ी देर के लिए, the grasshopper wondered what to do. Wondered मतलब चिंतित था या चिंता किया, what to do क्या करें। थोड़ी देर के लिए ग्रासहोपर चिंतित हुआ कि अब क्या करें। सडनली अचानक, he remembered that the ant would always have some food. Suddenly he remembered, अचानक से, सडनली अचानक से, ही रिमेम्बर्ड उसको याद आ गया, दैट कि the ant would always have some food. Ant के पास, चींटी के पास हमेशा कुछ खाने को होता है। So he went into the cold wind and walked to the ant's house. So इसलिए it went into the cold wind, ठंडी हवा में गया, and walked to the ant's house, और चलकर एंट के घर पहुँच गया। Please may I have some of your food? The grasshopper begged. Please may I have some of your food? कृपया, प्लीज कृपया, मे I have सकता हूँ, सम ऑफ your food, क्या मैं तुम्हारे भोजन में से कुछ खा सकता हूँ? तुम्हारे भोजन में से क्या मैं खा सकता हूँ? The grasshopper begged, grasshopper ने याचना की, ग्रासहोपर ने विनती की कि क्या मैं तुम्हारे भोजन में से कुछ सम खा सकता हूँ। The ant was angry and irritated because she had worked very hard to collect enough food for the long winter months ahead.
The ant was angry. Ant गुस्सा थी, एंग्री का मतलब गुस्सा, एंड इरिटेटेड और खिन्न भी थी, वो बहुत गुस्सा कर रही थी, खिज रही थी। Because क्योंकि she had worked very hard, क्योंकि उसने बहुत कठिन मेहनत की है, हार्ड वर्क उसने किया है, कठिन, हार्ड का मतलब होता है कठिन, वर्कड मेहनत किया है, to collect enough food for the long winter months ahead, आगे सर्दी के महीनों के लिए उसने लंबे समय तक क्या किया है, पर्याप्त भोजन इकट्ठा करने के लिए, इनफ फूड, इनफ फूड ने पर्याप्त भोजन, कलेक्ट इकट्ठा करने के लिए उसने काफ़ी मेहनत किया है, कठिन मेहनत किया है। If you haven't been so lazy and had prepared for the winter as I had suggested, you wouldn't be hungry now. Ant कह रही है, if you haven't been so lazy, यदि तुम बहुत लेजी नहीं हुए होते, सो, सो मतलब बहुत, लेजी मतलब आलसी, अगर तुम बहुत आलसी नहीं हुए होते, and had prepared for the winter, और तुम विंटर के लिए, सर्दियों के लिए प्रिपेयर किए होते, तैयारी की होती, एज I had suggested, जैसे कि मैंने तुमको सजेस्ट किया था, सलाह दिया था, you wouldn't be hungry now, तो इस वक्त तुम भूखे नहीं रहते, तुम भूखे नहीं रह सकते थे। I don't have any extra food for you, I don't have, मेरे पास नहीं है, एनी एक्स्ट्रा फालतू का, एक्स्ट्रा फालतू का, फूड फॉर you तुम्हारे लिए भोजन नहीं है, मेरे पास एक्स्ट्रा और भी फालतू तुम्हारे लिए भोजन नहीं है। The ant went back to her warm fire and stocked cupboards. The ant went back, ant वापस चली गई, वेंट बैक वापस चली गई, टू हर वार्म फायर गर्म आग के पास, एंड स्टॉक्ड कबर्ड और भरी हुई अलमारी के पास, leaving the lazy grasshopper out in the cold. Leaving छोड़कर, the lazy grasshopper सुस्त और आलसी टिड्डे को छोड़कर, आउट इन द कोल्ड बाहर ठंडक में उसने आलसी टिड्डे को छोड़कर वो अंदर अपने गर्म आग और भरी हुई अलमारी के पास चली गई। The grasshopper stood there not knowing what to do.
The grasshopper stood, grasshopper खड़ा रहा, देयर वहाँ पर, not knowing what to do, नहीं जानता था कि क्या करे। तो Grasshopper बाहर ठंड में खड़ा रहा और उसको ये पता नहीं चल रहा था कि अब वो क्या करे। इसीलिए कहा जाता है कि बच्चे जब भी जो काम आपको करने हैं समय पर ही करना चाहिए और कोई भी काम करने के लिए हमें आलस कभी भी नहीं करना चाहिए। ये नहीं कि आज का काम चलो हम मेरे पास टाइम है कल कर लेंगे परसों कर लेंगे, इस तरह से नहीं होना चाहिए, बल्कि हर एक काम को समय पर कर लेना चाहिए। इसलिए हम आगे के लिए फ्री हो सकेंगे और खुश भी रहेंगे। प्यारे बच्चों, अभी आपकी बारी है। आपको क्या करना है कि इस lesson को अच्छी तरीके से रीडिंग करेंगे, word by word, sentence by sentence अच्छी तरीके से आपको प्रोनाउंसिएशन करने हैं और रीडिंग करने सीखना है। जो भी कठिन वर्ड्स आए हैं इसमें, इस lesson में, आप उसको अपनी कॉपी में मीनिंग के साथ लिखेंगे। आपकी बुक में भी लास्ट में दिया हुआ है वर्ड्स टू नो, ये भी आप लिख कर सीखेंगे। मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अभ्यास करते रहिए। Take care, bye bye.